Hello friend, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल COOK WITHANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी और जो डायबिटीज़ में भी आप खा सकते हैं ऐसे methi ke laddu लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है और बिल्कुल भी ये कड़वा नहीं लगेगा। वो सारे टिप्स मैं बताऊंगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 100 ग्राम मेथी। मेथी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और जिनको डायबिटीज़ है उनके लिए तो ये बहुत ही वरदान की तरह है। तो यहाँ पे मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ले लिया है मेथी को और इसका हमें फाइन पाउडर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए इसका एकदम फाइन सा पाउडर जो है वो रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मैं डाल देती हूँ एक बॉल में इसको, और इसमें इसकी कड़वाहट दूर करने के लिए हम डालेंगे दूध, जिससे कि मेथी का जो कड़वापन होता है वो दूर हो जाए। तो यहाँ पे चाय वाले कप से 2 कप और या फिर कॉफ़ी वाला जो मग होता है उससे 1 कप दूध मैंने डाला है और उसको थोड़ा-थोड़ा डाल के लम्स फ्री एकदम इसको देखिए इस तरह से घोल तैयार कर लेना है और इसको आधे घंटे के लिए आप छोड़ दीजिए, तब तक हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 1 कप मखाना। ये फूल मखाना है, ये भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और हमारे बॉडी के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है और अभी ठंडी के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इसको हम बिना घी के अभी मैं रोस्ट कर रही हूँ इसको, तो एकदम अच्छे से हमें इसको रोस्ट कर लेना है। तो ये देखिए अब मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ। अगर ये इस तरह से टूट रहा है इसका मतलब हमारा जो मखाना है वो भुन के रेडी हो गया है। तो इसको मैं निकाल लूँगी। और अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच घी और इसमें हम डालेंगे घी के मेल्ट होते ही बादाम। 1/4 कप मैंने बादाम लिया है और आधा कप काजू लिया है और इसको हम जो है अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब इसको भी मैं निकाल लूँगी। और ड्राई फ्रूट्स भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़रूरी होता है हमारे बॉडी के लिए। और यहाँ पे मैंने ले लिया है 2 टेबल स्पून मगज, इसको भी इसी घी में मैंने रोस्ट कर लिया है। और अब मैंने ले लिया है यहाँ पे 1 टेबल स्पून घी और इसमें 1/4 कप मैंने डाल दिया है गोंद। और गोंद देखिए कितने अच्छे से फूल के रेडी हो जाता है, एकदम डबल हो जाता है। ये सारे चीज़ जो हैं वो ठंडी में बहुत ही गर्माहट देती है हमारे बॉडी को और बहुत ही एनर्जी से भरपूर होते हैं ये सारे। तो अब यहाँ पे मैंने ले लिया है मिक्सर ग्राइंडर फिर से जार और इसमें मैंने मखाना डाल दिया है और इसको हमें जो है रफली करना है, इसको हमें एकदम पाउडर नहीं बनाना है, फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो यहाँ पे मखाना निकाल लिया मैंने। अब इसी में मैं डाल रही हूँ काजू और बादाम और इसको भी हमें दरदरा ही पीसना है। ये देखिए इस तरह से एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है। अब यहाँ मैंने ले लिया है नारियल और नारियल मैंने सूखा नारियल लिया है, आप चाहे तो इसके जगह पे डेसिकेटेड कोकोनट भी ले सकते हैं। और इसे भी मैं पाउडर इसका भी तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए इसका भी मैंने फाइन पाउडर रेडी कर लिया है। और अब हम लेंगे यहाँ पे गोंद, और गोंद को फ्रेंड्स हमें मिक्सर में नहीं करना है। इसको जो ये कटोरी होता है ना, उसके जो पीछे वाला समतल वाला भाग होता है, उससे आप दबा दबा के इस तरह करेंगे तो बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। और हमें इसको दरदरा ही रखना है ताकि जब लड्डू बने तो उसमें हल्का सा बाइट आए। बस देखिए इस तरह से हमें इसको रेडी करना है। अब हम ले लेंगे हमारा मेथी। तो ये देखिए मेथी ने सारा दूध जो है वो एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब स्पून से हमें इसको इस तरह से पहले हल्का कर लेना है। और अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ कढ़ाई और इसमें मैंने ले लिया है एक टेबल स्पून घी, और इसमें हम मेथी का जो पेस्ट है वो डाल देंगे और इसको हमें अच्छी तरह से भूनना है। इस तरह से दबा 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 के आप थोड़ी देर में ही देखेंगे कि ये एकदम दाना दाना इसका अलग हो गया है। जैसे हम मूंग दाल का हलवा बनाते हैं तो वो अलग हो जाता है, बिल्कुल ये देखिए धीरे धीरे आपको लग रहा होगा ये एकदम सारा जो है वो अलग हो रहा है। तो इसी तरह हमें इसे बस थोड़ा सा और पकाना है। ये रेडी हो चुका है। ये देखिए एकदम दाना अलग हो चुका है सारा, ये रेडी हो चुका है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे फिर से मैंने कढ़ाई में ले लिया है एक टेबल स्पून घी और इसमें मैं ले रही हूँ दो टेबल स्पून बेसन। बेसन से इस लड्डू में और भी ज़्यादा जो है टेस्ट अच्छा आ जाता है और ये बहुत ही गर्माहट भी होती है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो कप आटा, ये गेहूँ का आटा मैं ले रही हूँ। इसको भी हम भून लेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो ये देखिए इसका कलर हो चुका है चेंज और एकदम अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक टेबल स्पून सौंठ का पाउडर और एक टेबल स्पून घी और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को अब हम ऑफ़ कर देंगे। तो गैस को ऑफ़ करने के बाद इसको भी मैंने निकाल लिया है परात में, जिसमें मैंने मेथी निकाला हुआ था। अब इसमें ही हम जितना भी हमने पीस के ड्राई फ्रूट रखे थे, मखाना, नारियल, हमारे ड्राई फ्रूट्स और गोंद, मगज, और इसी में मैंने इलायची भी डाला था जो कि स्किप हो गया था, इलायची का पाउडर, किशमिश भी यहाँ पे मैंने डाला है। तो यहाँ पे ये सारे चीज़ हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हमें इसको मिक्स करके अच्छे से पहले इसको रेडी करके रख लेना है। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, अब इसको मिठास देने के लिए हम यहाँ पे ले लेंगे आधा किलो मैंने यहाँ पे जो है गुड़ लिया है 500 ग्राम, और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, बिना पानी के इसको हमें मेल्ट करना है। तो इस तरह से एकदम लो फ्लेम पे जो है आप इसको मेल्ट करें। और इसमें भी मैं डाल दूँगी एक टेबल स्पून घी। यहाँ मैं देसी घी का यूज ही कर रही हूँ और इसको अच्छी तरह से आप चलाते रहें, इसका तार का चाशनी नहीं बनाना है हमें। तो ये देखिए मेल्ट हो चुका है, एकदम रेडी हो चुका है। अब मैंने गैस को ऑफ कर दिया है और इसमें जो हमारा गुड़ है वो हम डाल देंगे हमारे मिक्सचर में। और इसको जल्दी जल्दी ही मिलाना होता है क्योंकि गुड़ जो है वो बहुत जल्दी जमने लगता है।
और इसमें हमने पानी भी नहीं डाला है, तो ये बहुत दिनों तक ये लड्डू जो है वो ख़राब नहीं होता है फ्रेंड्स, और बहुत ही अच्छा ये बनता है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है। तो इस तरह से आप जल्दी जल्दी ही इसको स्पैचुला से ही मिलाएं क्योंकि बहुत गर्म है। और ये देखिए ये एकदम से मिल चुका है। तो अब मैं आपको इसका लड्डू बना के दिखाती हूँ। बहुत ही आसानी से ये लड्डू बन जाता है। तो इस तरह से हमें गरम-गरम में ही इसको बनाना है। तो आप इसको दबा के रख दीजिए ताकि जो है मिश्रण ठंडा ना हो। तो ये देखिए इस तरह से, ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में। इसी तरह मैं आपको दूसरा लड्डू भी बना के दिखा देती हूँ। बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाता है। तो सारे मिश्रण से हमें जल्दी से लड्डू बना के रेडी गरम-गरम में ही कर लेना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए सारे लड्डू हमारे हो चुके हैं तैयार और एनर्जी से भरपूर ये लड्डू हैं। एक लड्डू आप रोज़ खा लीजिए, बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। बच्चों के लिए भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद है और डायबिटीज़ वालों के लिए तो है ही। तो फ्रेंड्स आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरी रेसिपी को शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी, बाय बाय।